नमस्कार जी मैं भगवंत मान पंजाब में पिछले कुछ महीनों से लॉइन ओर्डर को या पंजाब के अमन शानती भाईचारे को तोड़ने की कुछ गैर समाजिक तत्व जो तोड़े कोशिश कर रहे थे जैसे ही हमें उनकी गतिविदियों की सूचना मिली हमने एक्षन लिया अठारा मार्च को कुछ लोग पकड़े गए और कुछ लोग उस दिन नहीं पकड़े गए चाते तो उस दिन भी पकड़ सकते थे लेकिन हम नहीं चाते थे कि उसमें कोई खुन खराबा हो को गोली चले इससे पहले अजनाला में थाना के सामने पुलिस थाना के सामने जो पालकी साहब जिसमें श्रीगरू गुरन साहब जी की सवारी रहती है उसको कुछ लोग लेकर आगे थे उसको ढाल बनाकर वो थाने के अंदर चले गए थे उस दिन भी मैंने जो हमारे DGP हैं पुलिस के उनको यही नरदेश दिये थे कि कुछ भी हो जाए लेकिन गुरू गुरन साहब जी की मर्यादा को उनके सम्मान में कोई आँच नहीं आनी चाहिए ना कोई हमने वाटर कैनन जूज किया ना ही कोई कंकर पत्थर चला उस दिन हाँ हमारे कुछ पुलिस जवान जखमी जुरूर हुए लेकिन गुरू गुरू गुरन साहब जी की जो इज़त सम्मान लोगों के मन में है उसके लिए हम कुछ भी करने को त्यार है तो उन पुलिस वालों की भी तारीफ हुई पुलिद दुनिया में कि उन्होंने अब बहुत ही संजम से उस स्तिती को कंट्रोल किया आज अमर्दपाल सिंग पैंतीस तिन हो गया आज अमर्दपाल सिंग भी गरफतार हो गया और जो जो लोग जो देश की अमन शानती जा फिर कनून को तोड़ने की कोशिश करेंगे उन पर कानून के मतावकारवाई होगी हम किसी बेकसूर को तंग नहीं करें हम कोई बैटेंटा पॉल्टेक्स नहीं करते तो मैं साड़े तीन करोड पंजाबियों का इस बात के लिए धन्यवाद करता हूँ कि इन 35 दिनों में उन्होंने अमन शानती आपसी भाईचारे को बना के रखा शोशल बॉंडिंग जो है पंजाब की उसमें कोई तरेड नहीं आने दी और नहीं आने दी जाएगी इससे पहले ही बहुत कोशे हुई कि पंजाब की अमन शानती को भंग किया जाए भाईचारकसान को तोड़ा जाए लेकिन कामयाबी नहीं मिली क्योंकि देश को अजाद कराने में भी 90% कुर्बानियां पंजाबियों की है और देश की अजादी को कैम रखने में भी हमारे जवान सरादों पर सीना तान के खड़े अभी कुछ दिन पहले चार हमारे योदे चार जवान हमारे पंजाब के वो सराद की राखे करते हुए जमो कश्मीर में उन्होंने शाहिदी का जाम पिया है तो पंजाब ने लीड किया है हरक शेतर में देश को लीड किया है चाहे वो अजादी का संगर्ष हो चाहे वो आनाज में आतमनिरवरता लाने के लिए हरा इनकलाब हो और चाहे वो अमन शान्ति कैम रखने के लिए तो मैं एक वर फिर होम मिनिस्टर होते हुए और मुख्य मंद्री होते हुए आमादी पार्टी को आपने तरम प्यार दिया जम्यदारी ती और आमादी पार्टी ने हमारे सुप्रीमों अर्विन केजरिवाल जी ने मुझ पर वरोसा किया बतार मुख्य मंद्री और मैं साड़े तीन क्रोड पंजाबियों को यकीन दिलाता हूँ कि आपके जानमाल की सुरक्षा और पंजाब में law and order किस्तिती को काइम रखना हमारा फर्ज है और यह फर्ज हम निभाते रहेंगे मैं पूरी रात नहीं सोया कल रात मेरे पास information आ गई थी तो मैं हर पंद्रा मिंट बाद हर आदे गंटे बाद मैं पूछता रहता था कि क्या हुआ मैं नहीं चाहता था कोई भी खुन खराबा हो जा कोई ऐसी स्तिती बन जाए जिसमें law and order जो है वो थाक पे लग जाए लेकिन कोई बात नहीं अगर साड़े तीन कोई पंजाबियों की सुक चैन की नीन के लिए हमें अपनी नीन जो है वो कुछ देर के लिए जब कुछ राथों के लिए गवानी भी पड़े तो होगी ये महंगी नहीं है क्योंकि बता और मुख्यमंत्री मेरा फर्ज बनता है कि मैं अपने साड़े तीन क्रोड जो लोग है मेरे पंजाब के अलग-अलग धर्मों के अलग-अलग ब्रादरियों के अलग-अलग समाज के उनको कठा भी रखो और उनके बच्चों को एक बेहतर पविश्य दूँ उनके हाथ में पंजाब के नौजवान के मुकाबलों के गोल्ड मेडल सिल्बर मेडल, ब्राउज मेडल देखना चाहता हूँ ना के कोई गैर समाजिक चीजें कुछ लोग हैं जिन्होंने किछले दिनों पंजाब के युवाओं को बढ़काने की कोशिश की कि शायद वो दोबारा से बंदू के उठा लेंगे लेकिन पंजाब ने लोगों ने जो साथ दिया उसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने हमनशानती को भंगनी होने दिया क्योंकि पंजाब ने बहुत से काले दिन पहले देखे हैं और पंजाब अब तरक्की करेगा पंजाब अब देश को लीड करेगा और जिस दिन पंजाब नमबर वन सुबब बन गया देश का तो हमारे देश को दुनिया का नमबर वन देश बनने से कोई नहीं रुख सकता बहुत बहुत धन्यवाद जैल